एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। साप्ताहिक राशिफल 24 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर कैसा बीतेगा, कई पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो महत्वपूर्ण राशिफल होने वाला है। उसका रीज़न अगर आप देखिएगा तो एक तो सूर्य ग्रहण भी पड़ेगा आंशिक रूप से, और साथ में 24 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर के बीच में ही 7 ग्रहों की युति भी प्रारंभ होगी। तो 7 ग्रह जब भी एक साथ रखते हैं, एक साथ एक जगह पर एकत्र हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ प्राकृतिक आपदाओं का स्टार्ट होता है। जैसे अगर आपने ध्यान दिया होगा तो पहले भी सूर्य ग्रहण पड़ा था, 6-7 ग्रहों की युति हुई थी और उसमें कोविड, कोविड वाली सिचुएशन जो थी वो डेवलप होके आई थी सभी के सामने, और काफ़ी लंबा ये टाइमिंग चला था, लगभग 2 साल तक इसका प्रभाव रहा था। तो बेहद खतरनाक समय अभी भी होने वाला है और प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा इसको ज़रूर समझिएगा, प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। और ये जो वीडियो है साप्ताहिक राशिफल के हिसाब से तो इम्पोर्टेंट है, जो कि मैं कोशिश करता हूँ बुधवार को पब्लिश कर दूँ, और क्योंकि लाइव हूँ इसलिए कोई स्टैम्प यहाँ पर नहीं रहेगा। आपको ध्यान देना होगा प्रत्येक लगन वाले जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। सूर्य ग्रहण पे दूसरा वीडियो ऑलरेडी आपको पहले ही मिल चुका होगा। अब हम बात करते हैं मेष लगन में। देखिए, मेष लगन वाले जातकों के लिए ये जो सप्ताह रहेगा, चंद्रमा का जो गोचर रहेगा आपके लगन के रिस्पेक्ट में छठवें, सातवें, आठवें और नवम भाव में रहेगा। सूर्य ग्रहण भी पड़ेगा, 7 ग्रहों की युति भी होगी, और ये सारे ग्रहों की युति आपके लगन के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो सप्तम भाव पे होगा, और चंद्रमा भी छठवें, सातवें, आठवें और नवम भाव में ही गोचर करेंगे। तो ओवरऑल जो कंडीशन आपके लिए बन रही है बहुत बढ़िया नहीं है। हफ्ते का जो प्रारंभ यानी सप्ताह जो रहेगा उसका जो प्रारंभ रहेगा वो एक प्रकार से एसिडिटी की समस्याओं से ज़्यादा इस पूरे हफ्ते आप परेशान रहेंगे। मानसिक तनाव ज़्यादा हो सकता है, मकान को लेकर हो या माता के स्वास्थ्य को लेकर हो, मानसिक चिंता बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। इन पूरे ही दिन यानी 24 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि आप लोगों को किसी भी प्रकार के नए निवेश से दूर रहना चाहिए। अगर आपने इस समय कोई नया निवेश किया तो उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावना है। केवल हफ्ते का जो अंतिम दिन रहने वाला है यानी 30 अक्टूबर की बात किया जाए तो ये आपको थोड़ा सा लास्ट दिन हफ्ते का वो थोड़ा बेहतरीन होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद का जो हफ्ता आएगा उसमें आप अगर किसी प्रकार का नया निवेश करना चाहते हैं आपको निश्चित रूप से करना चाहिए, लेकिन इस हफ्ते निवेश से बचिएगा। दैनिक रोजगार के क्षेत्र में बहुत सारी कठिनाइयाँ इस हफ्ते देखने को मिलेंगी और बिजनेस पार्टनर के साथ, लाइफ पार्टनर के साथ, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ सातवें घर पे ये ग्रहण भी लगेगा और ये जो पूरा हफ्ता 24 से लेकर 30 अक्टूबर होने वाला है, ये जीवन साथी को लेकर भी कुछ ना कुछ परेशानियाँ रहेंगी। और चाहे हफ्ते का प्रारंभ कह लीजिए, हफ्ते का मध्य कह लीजिए, हफ्ते का अंत कह लीजिए, मेष लगन के लिए एटलीस्ट ये समय अच्छा नहीं है। और इसके लिए उपाय ज़रूर यहाँ पर कीजिएगा, क्योंकि आपका लग्नेश जो है इस समय पराक्रम भाव में, कारक भाव में, तृतीय भाव में लगन से विराजमान है। तो यही एक समय है जो आपके लिए, यही एक ऐसी चीज़ है जो आपके लिए पॉजिटिव है। और मंगल का पॉजिटिव होकर रोग ऋण शत्रु को देखना, तो मंगल का बीज मंत्र आपको करना चाहिए, या आपको अगर हनुमान जी की अगर आपने आराधना ज़्यादा कर लिया, बजरंग बाण इत्यादि का पाठ किया, तो आपके लिए समय अच्छा बीतेगा। ओवरऑल प्रेम प्रसंग में भी निराशा ही हाथ लगेगा। देखिए निगेटिविटी ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, पंचमेश सूर्य है, नीच का है, केतु के साथ है, बाकी सारे ग्रह अस्त रहेंगे, तो केतु सूर्य की जो युति बनने वाली है वो पंचम यानी संतान को लेकर परेशानी या प्रेम प्रसंग में भी निराशा हाथ लगना, ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है। पॉजिटिव केवल इस हफ्ते को आपको किसी तरीके से निकालना होगा। ये हफ्ता अगर आपने निकाल लिया, आने वाला समय धीरे-धीरे कंपैरेटिवली ठीक हो जाएगा। तो ये हफ्ता आप बहुत दिन के बाद देख रहे होंगे, मेष लगन के लिए अच्छा समय नहीं है, तो थोड़ा सा सावधान रहिए। इस समय फेस्टिवल इससे पहले सारे होने वाले हैं और फेस्टिवल इसके बीच भी रहेंगे, तो आपको फेस्टिवल का ध्यान दीजिए, लेकिन किसी प्रकार का कोई दुर्घटना ना हो, वाहन चलाते समय भी सावधानी आपको बरतते हुए चलना चाहिए। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए वृषभ लगन में ओवरऑल जो कंडीशन बना हुआ है वो बहुत ही बढ़िया बना है। मैं ऑलरेडी आपको पहले भी बता चुका था कि ये 7 ग्रहों की जो युति रहेगी छठवें भाव में रहेगी और इस हफ्ते का जो प्रारंभ होगा आपके पंचम, षष्ठम, सप्तम, अष्टम और अष्टम तक ये चंद्रमा का गोचर रहने वाला है, यानी कन्या से लेकर धनु तक चंद्रमा गोचर करेंगे। तो ओवरऑल जो पॉजिटिव चीज़ें होने वाली है वो नेम फेम बढ़ेगा, नंबर 1 है। नेम फेम बढ़ेगा, कोई प्रोजेक्ट रुका था तो उसको आप स्टार्ट कर सकते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट इस बीच में आप ले भी सकते हैं। शत्रुओं का दमन होगा, शत्रु इस समय खत्म होंगे और शत्रु खत्म होने से आपके लिए पॉजिटिविटी अंदर से ही आप महसूस करेंगे कि कुछ पॉजिटिव ऊर्जा वाइब्रेट कर रही है और यही आपको आगे की ओर ले जाएगी। इसके अलावा बड़े भाई बहन से भी आपको लाभ मिलेगा। अगर आपके खुद के बड़े भाई बहन नहीं है तो बड़े भाई बहन जिसको आप मानते हैं उनका भी सहयोग मिलेगा। मित्र, रिश्तेदार और छोटे भाई की भी जो कठिनाइयाँ हैं वो भी अब कम होते हुए मुझे चार्ट में यहाँ पर दिख रही है। लेकिन गले में जिनको टॉन्सिलाइटिस, गले से रिलेटेड कोई परेशानी, वो परेशानी अभी भी इस हफ्ते के हफ्ते में रहने वाला है। वाहन चलाते समय आपको सावधानी बरतना पहले भी बोला था, आज भी बोल रहा हूँ। ओवरऑल स्वास्थ्य देखा जाए तो स्वास्थ्य फैंटास्टिक रहने वाला है, बहुत ही बढ़िया रहने वाला है स्वास्थ्य, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा अगर कहा जाए पार्टनरशिप में कोई काम प्रारंभ करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से कीजिए। इस समय पार्टनरशिप में किया गया कार्य आपके लिए पॉजिटिव रिस्पांस लंबे टाइम के लिए देगा। इसके अलावा जो परेशानियाँ जो रहेगी, थोड़ा सा गले को लेकर कुछ इन्फेक्शन हो सकता है, गले को लेकर कुछ ना कुछ परेशानी रखना, वायरल फीवर इत्यादि हो जाए तो बहुत कोई घबराने वाली बात नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा चार्ट में निगेटिविटी यहाँ पर गले को लेकर है। हालाँकि स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो बहुत ज़्यादा ये निगेटिव नहीं है, ओवरऑल पॉजिटिव रहने वाला है। मकान को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर लंबे टाइम तक अगर आप कोई निवेश करना चाहते हैं उसका प्रारंभ कर सकते हैं। हफ्ते का मध्य, हफ्ते का प्रारंभ दोनों ही आपके लिए अच्छा है। इवन हफ्ते का जो अंत है वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। केवल हफ्ते का जो अंतिम दिन रहेगा उसमें जल वाले क्षेत्र से आपको दूर रहना चाहिए और छोटे भाई बहन के साथ किसी बात को लेकर विरोधाभास उत्पन्न हो सकता है हफ्ते के अंत में आते आते। ओवरऑल कंडीशन वृषभ लगन के लिए बहुत ही बढ़िया, प्रेम प्रसंग में भी सफलता मिलेगी और पार्टनरशिप में भी जो आप काम कर रहे हैं भाग्य का सहयोग मिलना, शेयर सट्टा, लॉटरी से लाभान्वित होना, सभी वृषभ लगन वाले जातकों के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब हम मिथुन लगन की बात करते हैं। देखिए, मिथुन लगन वाले जातकों के लिए जो चंद्रमा का गोचर रहेगा वो आपके लगन के सापेक्ष में चतुर्थ, पंचम, षष्ठम और अष्टम स्थान पर, सप्तम स्थान तक ये रहेगा। यानी चतुर्थ, पंचम, षष्ठम और सप्तम स्थान तक चंद्रमा गोचर करेंगे। चंद्रमा ऑलरेडी आपके धन के मालिक होते हैं और आपके लगन में ही मंगल देवता उत्पन्न आ गए हैं, यानी आपके लगन में जो द्वादश में मंगल चल रहे थे अब लगन में गोचर कर रहे हैं और इनकम के मालिक हैं, रोग के मालिक हैं। तो इनकम और रोग, मतलब इनकम तो बढ़ाएंगे, साथ में कुछ ना कुछ बाधाएं उत्पन्न करेंगे। ये पूरा हफ्ता जो रहेगा थोड़ा मानसिक तनाव, सिर दर्द बना हुआ रहने वाला है और किसी प्रकार का बड़ा नुकसान भी इस हफ्ते आपको हो सकता है। इसलिए बेहद प्रॉपर्टी या किसी प्रकार के फाइनेंशियल इशू में अगर कहीं पे भी आपको लगता है कि इसमें कुछ रिस्क हो सकता है तो बिल्कुल आपको नहीं करना चाहिए। किसी प्रकार के रिस्क वाले काम से दूर रहिए, नहीं तो एक बेहद बड़ा नुकसान होगा और बाद में आपको परेशानी उठाना पड़ेगा। यहाँ एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, हफ्ते के प्रारंभिक दो दिन में जो भी काम करना है सब निपटा दीजिए। संडे मंडे तक जो भी काम आपको करना है सारे काम आपको निपटा देना चाहिए।
इसके बाद के जो तीन दिन रहेंगे वो मानसिक तनाव, एक के बाद एक कुछ ना कुछ परेशानी लगा रहना और स्वास्थ्य को लेकर भी परेशानी मुझे चार्ट में दिखाई दे रहा है। हफ्ते का प्रारंभिक दो दिन अच्छा है, मध्य का तीन दिन ओवरऑल कहूँ तो मिश्रित रहने वाला है, ज़्यादा निगेटिव पॉइंट पे ज़्यादा दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके बाद हफ्ते का जो अंतिम दिन रहने वाला वो आपके फेवर में रहेगा। तो जो भी काम करना हफ्ते के प्रारंभ में कीजिए, हफ्ते के अंत में जाके कीजिए। हफ्ते के मध्य में चंद्रमा ऑलरेडी सात ग्रहों के साथ युति बनाएगा, तो ओवरऑल कंडीशन बहुत अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। जिनको लंबे दूरी की यात्राएँ करनी है, जिनको अपने नौकरी में स्थान परिवर्तन के लिए अप्लाई कर रहे थे, नहीं हो रहा था, ये सब काम आपके बनेंगे, ऐसा नहीं कि काम नहीं बनेंगे। इन सभी कामों और जिनके प्रॉपर्टी रिलेटेड बिजनेस होते हैं, जो कि शनि से रिलेटेड कोई भी काम आप करते हैं, चाहे आप लॉयर हैं, चाहे आप प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट का काम करते हैं, मिथुन लगन के हैं, तो आपको यहाँ पर बड़ी अच्छा सफलता मिलेगा। एजुकेशन वाले फील्ड में जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी सफलता यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। स्वास्थ्य को लेकर अभी भी सचेत रहने की ज़रूरत है, क्योंकि स्वास्थ्य जो रहेगा वो मानसिक ज़्यादा रहेगा। कोई निगेटिव चीज़ ज़्यादा सोचिएगा तो ज़्यादा निगेटिव आपको, उससे भी ज़्यादा निगेटिव आपको महसूस होने लगेगा। इसलिए बहुत आपको सावधानी से किसी भी कार्य को प्रारंभ करना है, इसको आपको ध्यान देना पड़ेगा। इसके अलावा आय के साधन जैसे चल रहे थे वैसे ही चलेंगे, कोई भी निगेटिविटी आय के साधन में एटलीस्ट नहीं दिखाई दे रहा है। और बृहस्पति क्योंकि आपके दशम भाव में गोचर कर रहे हैं, वक्री हैं भले, लेकिन मार्गी शनि की भी दृष्टि पड़ेगी, तो ओवरऑल यहाँ पर जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सचेत रहिएगा। जितने भी मिथुन लगन वाले जातक हैं, कुछ परेशानी अभी भी मुझे चार्ट में दिखाई दे रहा है। ओवरऑल हफ्ते का प्रारंभ, हफ्ते का अंत आपके लिए अच्छा है, मध्य थोड़ा परेशानियों से भरा रहेगा। अब हम बात कर रहे हैं कर्क लगन वाले जातकों के लिए, कैंसर एसेंडेंट वाले जातकों के लिए पूरा हफ्ता कैसे बीतेगा, और इसी बीच में सात ग्रहों की युति पड़ेगी, सूर्य ग्रहण भी पड़ेगा, तो ये बेहद इंपॉर्टेंट हफ्ता होने वाला है। तो अगर मैं देखूं तो चंद्रमा का जो गोचर रहने वाला है वो आपके लगन के रिस्पेक्ट में तृतीय भाव, चतुर्थ भाव, पंचम भाव और छठवें भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। देखिए, स्थिति कर्क लगन वाले जातकों के लिए ज़्यादा अच्छी अभी बनी हुई है, अभी भी अच्छी बनी हुई है। मैं कहूँगा भले ही सूर्य ग्रहण पड़ रहा है चतुर्थ भाव में, जो कि आपके लंग्स के किसी पोर्शन पे प्रभावित कर सकता है, वाहन पर कुछ खर्च करा सकता है, घर पर कुछ खर्च करा सकता है, प्रॉपर्टी पर खर्च बढ़ सकते हैं, लेकिन फिर भी रिलेटिवली खर्च आप तभी करेंगे जब इनकम बढ़ेगा, तो इनकम कहीं ना कहीं से आपके पास आएगा। हफ्ते का जो प्रारंभिक दो दिन रहेगा उसमें आत्मविश्वास बढ़ा रहना और छोटे भाई बहनों का मदद मिलना और हर तरीके से पहले दो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे व्यतीत होंगे। मानसिक तनाव कम हो जाएगा। लेकिन हफ्ते का जो मध्य, जिसमें सूर्य ग्रहण भी है और साथ में सात ग्रहों की युति भी रहेगी, वो टाइम आपके लिए थोड़ा सा निगेटिविटी ज़रूर लेकर आने वाला है।
और खर्च अगर किसी चीज़ पर हो जाता है, मैंने पहले भी बताया था, अगर भूमि, वाहन, मकान पर किसी प्रकार का कोई खर्च हो जाता है तो लंग्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन ब्रोंकाइटिस, एस्थमा होना, एलर्जिकल एस्थमा या सांस लेने की किसी प्रकार की तकलीफ हो जाना, ये आपको इस हफ्ते के मध्य में ज़्यादा महसूस होगा और आपको बेहद सावधानी बरतना पड़ेगा। और उपाय क्या करना है ये भी ऑलरेडी पहले ही बताया था, अभी बता दे रहा हूँ कि जिस समय ग्रहण पड़ेगा उस दिन आपको जो गायत्री मंत्र है उसका आपको जाप करते रहना है और साथ में आदित्य हृदय स्रोत का भी अगर आप पाठ कर लेते हैं उस समय तो अच्छा रहेगा। बाकी दिन आपको ओम नमः शिवाय का ही जाप करना चाहिए। व्यापार संबंधित कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको इसी हफ्ते आएगी जो कि आपके फेवर में रहने वाली है। संतान का स्वास्थ्य सामान्य से अच्छा रहेगा, प्रेम प्रसंग बढ़े चढ़े रहेंगे और नौकरी व्यवसाय में राहु क्योंकि दशम स्थान पर गोचर कर रहे हैं तो ट्रेडिंग में ज़्यादा आपको इन्वॉल्व कर सकते हैं, राजनीतिक सफलता भी आपको यहाँ पर मिलेगी। ओवरऑल कंडीशन आपके लिए अच्छा है। स्वास्थ्य के लिए केवल थोड़ा सा जो लंग्स वाला जो पोर्शन है वो कहीं ना कहीं से इन्फेक्टेड होता हुआ मुझे दिख रहा है। सिंह लगन की बात करते हैं। देखिए सिंह लगन में ये हफ्ता जो रहेगा, चंद्रमा आपके लगन के रिस्पेक्ट में एक तो द्वितीय भाव, तृतीय भाव, चतुर्थ भाव और पंचम भाव में चंद्रमा गोचर करेंगे। चंद्रमा आपके खर्च के मालिक हैं, धन में जाकर बैठे हैं, विदेशों से धन को संग्रहित कर लेंगे और बुध कारक भाव में ही जाकर बैठे हैं, तो ओवरऑल अच्छा रहने वाला है। लेकिन बुध का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा और बुध का राशि परिवर्तन होगा तो इनकम को लेकर नेम फेम में चला जाना और प्रमोशन को बढ़ा देना, ये सारी चीज़ें पॉजिटिव रहने वाली है, अच्छी रहने वाली है। हालांकि किसी प्रकार का अगर आप रोग शरीर में था तो वो शरीर से रोग इस समय खत्म हो जाएंगे, ऋण खत्म होंगे, शत्रु खत्म होंगे, लेकिन छोटे भाई बहनों को किसी प्रकार का कष्ट हो सकता है, ये इस बात का ध्यान दीजिएगा। मित्र रिश्तेदार इस समय थोड़ा धोखा दे सकते हैं, उन पर बिल्कुल भी विश्वास आपको नहीं करना चाहिए और ब्लाइंड फेथ इस समय बिल्कुल नहीं कीजिए सिंह लगन वाले जातक, नहीं तो लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा परेशानी उत्पन्न होगी। शेयर सट्टा लॉटरी में हालांकि सिंह लगन वाले जातकों के लिए ओवरऑल पॉजिटिव रिजल्ट रहेगा। प्रेम प्रसंग को लेकर कुछ जो बाधाएं चल रही थी वो बाधाएं अब खत्म होंगी और जिनके विवाह नहीं हुए थे उनके विवाह के योग अब धीरे-धीरे बनना प्रारंभ भी यहाँ पर होंगे। और इस हफ्ते एक चीज़ मैं श्योर हूँ जो होगा वो कोई पुरानी चीज़ जो नहीं एग्जीक्यूट हो रही थी, काफ़ी दिनों से आप ट्राई कर रहे हैं, वो पुरानी चीज़ आपके नहीं हो पा रहे थे, इसलिए इसको आ, कहा जाए ये एग्जीक्यूट करने का टाइम होगा। और अगर आपने इस समय कोई काम कर लिया तो आपको बेहतरीन परिणाम आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। ओवरऑल <clears throat> ये जो समय चल रहा है जिसमें कई ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होने वाला है और साथ में अगर कहा जाए ग्रहण भी लगेगा। तो ओवरऑल गले वाला पोर्शन रखना और शत्रु आपके मान पद प्रतिष्ठा पर हानि पहुंचाएँगे, इसको दो चीज़ को अगर आपने माइंड पे रख लिया तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। अलर्ट मोड पे रहिए, बहुत ज़्यादा परेशान वाला, परेशानी वाला ये हफ्ता रहेगा नहीं, लेकिन प्रभाव थोड़े लंबे रह सकते हैं, आपको थोड़ा ध्यान रहना रखना चाहिए अपना। कन्या लगन की बात किया जाए तो कन्या लगन में जो चंद्रमा का गोचर होने वाला है वो आपके लगन में, लगन से द्वितीय भाव, तृतीय भाव और चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। अब ये जो चंद्रमा का गोचर होने वाला है वो आपके लगन में जब चंद्रमा जाएँगे तो आय के साधन को ये बढ़ाएँगे। बुध हालाँकि हफ्ते के प्रारंभ में बुध भले ही लगन में रहेंगे, लेकिन उनका राशि परिवर्तन होकर धनेश में, धन में चल जाएँगे। धन में जाएँगे तो धन पर ये ग्रहण लगने वाला है, ये पूरा ग्रहण जो लगेगा धन पर लगेगा। तो कन्या लगन वाले जातकों को स्टार्टिंग में यानी प्रारंभिक दो से तीन दिनों के अंदर ही परिवार में किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकता है। वाणी को संयमित रखिएगा, फेस्टिवल का मौसम भी रहेगा और साथ में यहाँ पर अगर आपने किसी मित्र रिश्तेदारों के साथ कुछ लड़ाई झगड़े कर लिए, वाणी थोड़ी सी उग्र हो गई तो बहुत निगेटिव प्रभाव लॉन्ग टर्म तक देखने को मिलेगा। इससे आपको बच कर रहना चाहिए। इस समय बिल्कुल भी किसी को धन ना दे। अगर इस समय आपने धन दे दिया इस पूरे हफ्ते तो आपको धन रिटर्न मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। साथ में जो हफ्ते का अंत रहने वाला वो पोर्शन, हफ्ते का जो प्रारंभ है, ये दो पोर्शन आपके लिए अच्छा है, लेकिन मध्य का जो तीन पोर्शन रहेगा यानी मध्य के जो तीन दिन रहने वाले हैं वो किसी ना किसी बात को लेकर आपको परेशानियों का अनुभव कराएँगे। विशेष रूप से परिवार को लेकर कुछ परेशानी होना, धन की चिंताएँ और थोड़ी सी बढ़ जाना, ये सारी चीज़ें होने वाली है। सबसे बड़ी बात क्या है कि जब ये ग्रहण भी पड़ेगा, सूर्य केतु का ही कंजुगेशन रहेगा, बाकी ग्रह अस्त रहेंगे, तो सूर्य ग्रसित रहेगा। हड्डियों से संबंधित किसी ना किसी प्रकार से, हड्डियों से या आँख की रोशनी से ज़्यादा प्रभावित आपको कराएगा। और परिवार में भी लड़ाई झगड़े ये हफ्ते के मध्य में हो सकता है, लेकिन हफ्ते के प्रारंभ में, हफ्ते के अंत में किसी प्रकार का अगर आप निवेश करना चाहते हैं आपको कर लेना चाहिए। और ओवरऑल जो कंडीशन रहेगा, कार्य व्यवसाय को लेकर जो रुकावटें थी या आपने अप्लाई किया जॉब को वो नहीं मिल रहा था, तो वो आपके फेवर में आता हुआ दिखाई देगा। कन्या लगन में प्रेम प्रसंग और विवाह के योग अभी भी चल रहे हैं। जो लोग कन्या लगन वाले जातक हैं जिनके प्रेम प्रसंग या विवाह नहीं हुए हैं और वो ट्राई कर रहे हैं, उनके लिए पॉजिटिव रिजल्ट कुछ ही दिनों में सुनने को मिलेगा। ओवरऑल ये हफ्ता जो रहेगा थोड़ा अलर्ट भी, अलर्ट मोड पे भी रहेगा, क्योंकि ग्रहण भी पड़ रहा है और ये दोनों चीज़ों से मतलब मिला जुला, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हफ्ता होने वाला है। प्राकृतिक आपदाएँ तो आएंगी आएंगी, लेकिन फिलहाल जो चीज़ें दिखाई दे रही हैं उसमें थोड़ा सा आपको ध्यान देना, जो उपाय मैंने बताया उसी उपाय को आपको फॉलो करना है। तुला लगन की बात किया जाए तो तुला लगन में जो हफ्ते का प्रारंभ रहेगा, चंद्रमा आपके लगन से द्वादश में रहेंगे, फिर लगन में जाएंगे, फिर द्वितीय भाव और अंत में ये तृतीय भाव में जाएंगे। अर्थात कन्या से निकल के ये धनु राशि में चंद्रमा का गोचर होगा। हफ्ते का जो प्रारंभ रहने वाला है उसमें थोड़ी कहा जाए तो एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी का बढ़ जाना या लंबे सदूर यात्राएं कहा जाए, यानी लंबे टाइम तक आप यात्राएं करें, इसके योग यहाँ पर बनते हैं। अगर यात्राएं अगर आप करते हैं तो यात्राएं जो रहेंगी वो आपके लिए थोड़ा सा कुछ ही काम को लेकर यात्राएं आपके फेवर में रहेंगी। कार्य क्षेत्र को लेकर यात्राएं करना आपके लिए अच्छा परिणाम देगा। इसके अलावा ग्रहण जो रहेगा आपके लगन पे रहेगा, तो एक चीज़ तो मैं आपको बता देता हूँ, व्यापारिक समझौते भले ही आपके लिए सही रहेंगे, लेकिन पूरे शरीर पे यानी चेहरे पे कुछ ना कुछ परेशानी उत्पन्न हो सकती है, चाहे वो आपके तनाव का भाव आपके चेहरे पे दिखाया जाए या पिंपल्स इत्यादि का बढ़ जाना या चेहरे पे चोट लग जाना, ऐसी कुछ चीज़ें इस हफ्ते होंगी तो बहुत ध्यान दीजिएगा, नहीं तो परेशानियां बढ़ेंगी। ग्रहण भी लग रहा है सूर्य को और साथ में केतु के साथ कंजंक्शन होंगे, बाकी ग्रह भी वहां पर देखेंगे तो ओवरऑल हफ्ते का मध्य बहुत चैलेंजिंग होने वाला है और अच्छा नहीं है, फेवरेबल नहीं है। तुला लगन में काफ़ी परेशानी रहेगी। लेकिन तुला लगन वाले जातकों को अगर आपने अपने लग्नेश को, लग्नेश का बीज मंत्र किया, अर्थात शुक्र का अगर आपने बीज मंत्र किया तो सारी परेशानियां निकल जाएंगी। परिवार में आ, कहा जाए भाग्य से परिवार में खुशियां ज़रूर मेंटेन रहेगी, यानी भाग्य का सपोर्ट अभी भी आपको मिलेगा। भाग्य से धन की भी समस्या इस हफ्ते नहीं आएगी, लेकिन चेहरे पर किसी प्रकार का चोट लग जाना, चाहे वो एक्सीडेंट के थ्रू हो चाहे कैसे भी हो, वो कुछ परेशानी है अभी भी चार्ट में। आपके लगन पर ही 7 ग्रहों की युति होने वाली, बेहद सावधानी यहाँ पर बरतिएगा। इसके बाद हफ्ते का अंत, हालांकि ये पूरा हफ्ता कहा जाए आर्थिक रूप से अच्छा रहने वाला है, फाइनेंशियली अच्छा रहने वाला है, लेकिन शारीरिक रूप से कहा जाए कुछ ना कुछ परेशानी लगी रहेगी। प्रेम में प्रसंग में सफलता ज़रूर आपको मिलेगी और अगर लंबे समय से आप किसी चीज़ को खरीदना चाहते थे, मकान इत्यादि को या वाहन खरीदना चाहते थे, तो उसकी भी पूर्ति इस हफ्ते के अंत तक होते होते पूर्ण हो जाएगी, जैसा दिखाई दे रहा है। कार्य क्षेत्र में भी जो निगेटिव रिजल्ट बहुत लगातार निगेटिव बने हुए थे, अब वो पॉजिटिव बनते हुए दिखाई देंगे। लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान देना चाहिए, अकस्मात एक्सीडेंट के योग अभी भी तुला लगन में बने हुए हैं।
वृश्चिक लगन की बात कर रहे थे। देखिए वृश्चिक लगन दूसरा अच्छा लगन यहाँ पर बन रहा है। चंद्रमा हालांकि आपके लगन से एकादश, द्वादश लगन और द्वितीय भाव में चंद्रमा जाएंगे, लेकिन फिर भी जो ये ग्रहण भी हो रहा है वो आपके लगन से द्वादश स्थान पर हो रहा है, तो अच्छा है ओवरऑल कहूँगा। तो इस पूरे हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा वो उत्साह, हर्ष, इन चीज़ों से बढ़ा रहेगा, अंदर कॉन्फिडेंस ज़बरदस्त रहेगा कार्य को करने का। एक प्रकार से कहा जाए कि आप मेंटेन करके सब चीज़ को चलेंगे, पहले से कैलकुलेट करके चलेंगे तो किसी प्रकार की परेशानी नहीं आएगी। ओवरऑल वृश्चिक के लिए बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है ये समय। प्रारंभिक दो दिन आपके लिए अच्छा रहेगा, मध्य के तीन दिन बहुत खराब नहीं है, ओवरऑल अच्छा रहेगा, लेकिन पिता के स्वास्थ्य को लेकर कुछ परेशानी उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि आपके पिता का मालिक, आपके भाग्य का मालिक चंद्रमा द्वादश में जाएगा, वहीं पर ग्रसित भी सूर्य ग्रहण भी लगेगा, तो थोड़ा सा मध्य में पिता को लेकर कुछ परेशानी हो सकता है। इसके अलावा वृश्चिक लगन में किसी प्रकार को किसी प्रकार का कोई निगेटिव न्यूज़ एटलीस्ट इस हफ्ते नहीं होगा। इस हफ्ते दो ही लगन वाले जातक सबसे ज़्यादा लाभान्वित होने वाले, एक तो वृषभ और दूसरा वृश्चिक। ये सभी दोनों लगन वाले जातकों के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा हफ्ते का जो अंत रहेगा वो भी आपके फेवर में आएगा। हफ्ते का प्रारंभ अच्छा, हफ्ते का मध्य और ओवरऑल अच्छा रहेगा। थोड़ा सा पिता के स्वास्थ्य पे निगेटिविटी ज़रूर रहेगा, लेकिन ओवरऑल अच्छा रहेगा। अगर पिता के स्वास्थ्य में नहीं हुआ तो थोड़ा सा रीढ़ की हड्डी के आसपास या थोड़ी दर्द होने या अपनी बैक पर कहीं पर दर्द होने की संभावना बन सकता है, लेकिन ये मेजर नहीं होगा। पिता की तबीयत अगर ख़राब भी होगी तो वो जल्दी रिकवर हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है। शेयर सट्टा इत्यादि से भी लाभान्वित होने के योग वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए दिखाई दे रहे हैं। संतान का भी सहयोग मिलेगा, पूर्ण रूप से खुशहाली वाला ये हफ्ता रहेगा। तो बहुत बढ़िया लगन जो बन रहा है, वृश्चिक लगन बन रहा है। बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर निगेटिविटी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, अपने आप को पॉजिटिव रखिए और मोटिवेटेड करते रहिए, प्लानिंग के साथ चलिए। निश्चित रूप से हफ्ता जो रहने वाला वो अच्छा आपके लिए रहेगा। इसके अलावा वृश्चिक के बाद हम धनु लगन की बात कर रहे हैं। देखिए धनु लगन में जो चंद्रमा का गोचर होगा वो अगर आपके लगन के रिस्पेक्ट में दशम, एकादश, द्वादश और लगन भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। निश्चित रूप से कहा जाए तो चंद्रमा जो है यहाँ पर अष्टम का दोष तो लगता नहीं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कई बार, तो इसलिए ऐसा कहीं पर अगर आपने पढ़ा हुआ है कि अष्टम का दोष लग गया तो उसको रेक्टिफाई कीजिएगा। चंद्रमा बुध के साथ जो युति बनाएंगे प्रारंभिक दो दिन में, हालांकि एक ही दिन में ये रहेंगे, उसके बाद दूसरे दिन बुध का राशि परिवर्तन भी हो जाएगा। और ये सबसे बड़ा परेशानी जो रहेगा आपके जो भी गर्भवती महिलाएँ उनके लिए गर्भहानि का योग ये बनाने वाला है। साथ में प्रारंभिक दो दिन कहा जाए तो एटलीस्ट आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन उसके बाद जो मध्य के जो दो तीन दिन रहने वाले हैं उसमें कोई ना कोई परेशानी एक के बाद एक, आप ऐसे समझ लीजिए कि एक परेशानी खत्म होगी दूसरी परेशानी बढ़ते जाएगी और कई बार एकदम फ्रस्ट्रेशन माइंड में आ जाएगा कि हो क्या रहा है। ऐसी कुछ चीज़ों से इस हफ्ते के मध्य में आपको गुजरना पड़ेगा। आपको प्लानिंग के साथ अगर आप कोई भी काम को करते हैं तो निगेटिविटी खत्म हो जाएगी और साथ में ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आपको लगातार जाप करते रहना चाहिए इस पूरे हफ्ते धनु लगन वाले जातकों को, जिससे कि आगे का समय निगेटिव एटलीस्ट ना हो। व्यापार अगर आप करते हैं, इन मतलब इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं, उसको लेकर अच्छे समाचार मिलेंगे और मकान अगर खरीदना चाहते हैं उसके लिए भी सही समय धनु लगन वाले जातकों के लिए रहेगा। जीवन साथी के साथ हालाँकि किसी बात को लेकर वाद विवाद हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल जो कंडीशन रहने वाली है मानसिक ज़्यादा रहेगी, शारीरिक कष्ट कम आपको दिखाई देगा। और अगर मानसिक रूप से परेशानी है, अगर आपने उसको मेंटेन कर लिया तो ये पूरा हफ्ता भी निगेटिव होने के बाद भी आप पॉजिटिव हफ्ते को आप अपने आत्मबल के द्वारा बना सकते हैं। धनु लगन के बाद मकर लगन की बात करते हैं। देखिए मकर लगन में जो ये पूरा हफ्ता है यानी 24 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर की बात किया जाए, इसमें चंद्रमा जो रहेंगे आपके लगन के रिस्पेक्ट में नवम भाव से लेकर द्वादश भाव तक चंद्रमा गोचर करेंगे। नवम भाव से लेकर द्वादश भाव तक चंद्रमा का गोचर करना है तो जीवन साथी का भाग्य इस समय आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जो भी कार्य इस पूरे हफ्ते होंगे वो आपके जीवन साथी के थ्रू ही होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन फिर भी जो कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार के राजनीतिक रूप से शिकार हो सकते हैं, राजनीतिक तरीके से कोई आपके साथ पॉलिटिक्स कर दिया उसके कारण जॉब को हाथ से धोना पड़ जाए, ऐसी कुछ चीज़ें हो सकती हैं मकर लगन वाले जातकों के लिए। इस चीज़ को लेकर आपको सावधानी बरतनी चाहिए। लेकिन इस यहाँ पर जो सबसे पॉजिटिव क्या है, आपका लग्नेश लगन में जो वक्री चल रहा था वह मार्गी हो गया, तो परिणाम बड़ी जल्दी मिल जाएँगे। वक्री शनि बहुत धीरे रिजल्ट देता है, चीज़ों को लॉन्ग, उसकी लॉन्गविटी को बढ़ा देता है। लेकिन अब वो जो लॉन्गविटी है वो आ, मतलब स्थिति जो रहेगी आपके लग्नेश का जो गति है वो तेजी से होने के कारण आपके कार्य व्यवसाय में अगर कोई भी हलचल होती है, निगेटिविटी होती है, तो लग्नेश यानी अपने लगन का अगर आप बीज मंत्र करते हैं, शनि का बीज मंत्र ओम प्रांग प्रिंग प्रोंग शनिश्चराय नमः का जाप करते हैं तो आपके लिए बेहतरीन परिणाम यहाँ पर आ जाएँगे। हफ्ते का प्रारंभ कहा जाए, ओवरऑल हफ्ते के प्रारंभ में या हफ्ते के अंत में ही सारे कार्यों को कर लीजिएगा। हफ्ते के मध्य में किया गया कार्य थोड़ा आपके लिए परेशानी वाला हो सकता है। हालाँकि स्वास्थ्य जो रहेगा कंपैरेटिवली ठीक रहेगा, पिछले हफ्ते के रिस्पेक्ट में अच्छा रहने वाला है। मकर लगन में प्रेम प्रसंग जो रहेगा वो अभी भी बढ़ेगा और ये विवाह में कन्वर्ट होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। जिनके विवाह के बाद चल रहे हैं और मकर लगन के, उनके लिए भी ये समय अच्छा रहेगा। कुंभ लगन की बात करें तो कुंभ लगन में जो चंद्रमा का गोचर रहेगा इस पूरे हफ्ते और इसी बीच में सूर्य ग्रहण भी पड़ेगा, 7 ग्रहों की युति भी होगी, तो ये आपके लगन के रिस्पेक्ट में अष्टम, नवम, दशम और एकादश भाव में चंद्रमा रहेंगे। चंद्रमा का अष्टम भाव में बैठना, निश्चित रूप से मैं आपको बता दूँ, हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा, किसी भी नए कार्य को प्रारंभ आप नहीं कर सकते। इवन हफ्ते का मध्य भी जो रहेगा वो भी आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। तो दोनों ही, हफ्ते का प्रारंभ, हफ्ते का मध्य, ये दोनों ही आपको थोड़ा परेशान करेगा। हफ्ते का अंत हालाँकि हर परेशानियों से बाहर निकलने का और पॉजिटिव सोच का अंदर जागृत करना, पॉजिटिव सोच शरीर के अंदर आ जाना, ऐसा चीज़ें, ऐसी चीज़ें आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन जो लगन के रिस्पेक्ट में चंद्रमा अष्टम में रहेंगे तो निश्चित रूप से लीगल मामले में आपको सफलता ज़रूर दे देंगे। शनि भी वैसे भी मार्गी हो गए हैं, तो जो लोग विदेश में गए थे उनका स्थान परिवर्तन फिर होने की संभावना यहाँ पर दिख रही है। हफ्ते के मध्य में पिता को किसी प्रकार की परेशानी बढ़ सकती है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर बहुत ध्यान दीजिएगा। अगर पिता नहीं है तो पिता तुल्य जितने भी लोग हैं उनमें से किसी को परेशानी होने की संभावना यहाँ पर दिखाई दे रही है। शेयर सट्टा लॉटरी का से थोड़ी सी दूरी बना के रहिए। नए निवेश करना चाहते हैं आप निवेश कर सकते हैं। और आपको जो कई काम आपके फंसे हुए थे, जो काम नहीं हो रहे थे, वो इस हफ्ते के स्टार्टिंग 5 दिन को छोड़ दिया जाए, उसका छठवें सातवें दिन से आपका जो काम रहेगा वो प्रारंभ होगा और अगले हफ्ते भी ये पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको ज़रूर मिलेगा। लंबी दूरी की यात्राएँ करने से शरीर में थोड़ी थकावट ज़रूर हो सकती है कुंभ लगन के जातकों के लिए, लेकिन ओवरऑल जो रहेगा छोटे भाई बहन, मित्र, रिश्तेदार इस समय थोड़ा सहयोगी रहेंगे। पिता के स्वास्थ्य को लेकर, भाग्य को लेकर ये समय अच्छा नहीं है। अंतिम लगन अर्थात मीन लगन की बात किया जाए तो मीन लगन में चंद्रमा का जो गोचर होगा वो आपके लगन के रिस्पेक्ट में सप्तम, अष्टम, नवम और दशम भाव में चंद्रमा का गोचर होने वाला है। मीन लगन में चंद्रमा स्टार्टिंग में, क्योंकि पंचमेश होकर सप्तम में बैठेंगे तो लव रोमांस इत्यादि को बढ़ा देंगे। लेकिन क्योंकि ग्रहण आपके अष्टम भाव पे लग रहा, आयु भाव पे ग्रहण लग रहा है, तो मैं यही कहूँगा कि वाहन चलाते समय सबसे पहले सावधानी बरतिएगा। वाहन चलाते समय किसी प्रकार के चोट चपेट लगने की संभावना मीन लगन में अभी भी बनी हुई है। अष्टम में ही अगर ग्रहण लगे, आयु में ही ग्रहण लगे, तो एक बड़ा नुकसान या तो आदमी को झेलना पड़ता है, चाहे वो शेयर मार्केट का हो, चाहे अकस्मात कोई एक बड़ा खर्च आ जाए, किसी ना किसी तरीके से एक बड़ा खर्च यहाँ पर आएगा, जिसके कारण आपको थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन इसके बाद जो अंतिम 2 दिन रहने वाले हैं वो चीज़ें आपके लिए नॉर्मलाइज्ड हो जाएगी और फिर यहाँ पर मीन लगन में पहले भी वीडियो में बताया था कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय द्वादशाक्षर मंत्र का जाप कीजिए, विष्णु देवता की आराधना कीजिए, लक्ष्मी नारायण की आराधना कीजिए, वही आपको बाहर निकाल पाएंगे इस नेगेटिव चीज़ों के होने के बाद भी। लेकिन परिवार में खुशियों का वातावरण भी यहाँ दे देंगे, परिवार में खुशियाँ हो सकती है। संतान अगर दूर थी तो संतान से सुख मिलने का समय भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। संतान के प्रति कुछ निगेटिविटी चल रही थी तो संतान के प्रति अब देखा जाए तो वो पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। तो ओवरऑल कंडीशन जो रहेगा मीन लगन वाले जातकों के लिए, थोड़ा सा आयु पर अष्टम पे ग्रहण लग रहा है, तो आपको यहाँ पर किसी प्रकार का नया निवेश ना कीजिए। नंबर दूसरी बात याद रखना पड़ेगा कि पिता के स्वास्थ्य में भी अकस्मात गिरावट हो सकती है, तो इस पर भी यानी पिता पर भी ध्यान आपको देना पड़ेगा। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, जॉब को लेकर पॉजिटिव न्यूज़ ज़रूर देखने को मिलेंगे। जॉब को लेकर नेगेटिव जो चीज़ें चल रही थी अब वो पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी रहेगी, लेकिन फाइनेंस अगर आपके पास आ रहा है और आपने इसको गलत जगह लगा दिया तो अकस्मात एक बड़ा नुकसान ज़रूर हो जाएगा। क्रोध को ज़रूर वश में रखिएगा, काबू में रखिएगा, नहीं तो परेशानी यहाँ पर बढ़ने वाली है। प्रेम प्रसंग सामान्य रूप से अच्छे रहेंगे, जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा। तो ये था पूरा मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों के लिए चौबीस अक्टूबर से लेकर तीस अक्टूबर कैसा बीतेगा। साथ में सूर्य ग्रहण पर पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया गया है, तो इन दोनों चीज़ों को रिलेट करते हुए वर्क कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपका जो ये समय रहेगा वो अच्छा रहे। भगवान से भी मेरी यही प्रार्थना रहेगी। और अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।